इमली की सामने आ चुकी है अथर्व और चीनी के रिष्टे की सच्चाई जी हाँ इमली जान चुकी है कि अथर्व उससे नहीं बल्कि उसकी बड़ी बहन चीनी से प्यार करता है लेकिन उसे इस बात का दुख है कि आखिर क्यों इन दोनों ने इस बात को चीनी ने और अथर् इसके शो इमली के अपकमिंग ट्राक में आप देखने वाले हैं बहुत बड़ी तक्रार और ये तक्रार होगी अथर्व और इमली के बीच पहले तो अथर्व चीने के साथ भागने के लिए रेडी हो जाएगा लेकिन उसके बाद अपने परिवार की खातर अपने फैसले को बदल देगा अथर्व और इमली से ही शादी करने के लिए राजी हो जाएगा वहीं इमली अब अथर्व और चीनी की रिष्टे की सचाई जानती है इसलिए वो अथर्व के पास जाकर इस बात का खुलासा भी करतेगी और उससे पूछेगी कि जब अथर्व इमली से प्यार करता ही नहीं है तो फिर वो क्यों उससे शादी कर रहा है इसके बाद अथर्व कहेगा कि मैं अपने परिवार की खातर ये सब कुछ कर रहा हूँ लेकिन इमली को उसका ये फैसला बिलकुल भी मन्सूर नहीं है क्योंकि इमली एक ऐसे बंधन में नहीं बनना चाहती जो जबरदस्ती का हो इसके साथ अब इमली और अथर्व के बीच आपको धेर सारी तकरार भी देखने के लिए मिलेगी इमली अथर्व को चुनौती देगी कि वो इस शादी को या तो रोक दे या फिर वो चीनी और अथर्व के प्यार की सचाई सब के सामने ले आएगी वही दूसरी तरफ चीनी जो कि इस मक्त बहुत बड़े कन्फूजन में है चीनी सिर्फ अथर्व की और अट्राक्टेड है वो उससे प्यार नहीं करती है और बहुत जल्द आप देखेंगे कि चीनी अथर्व को धोखा देती हुई भी नजर आएगी इमली के कहने पर जब अथर्व इस शादी को तोड़ने के लिए राजी हो जाएगा और चीनी के साथ अपने रिष्टे को आगे बढ़ाने के बारे में सोचेगा उस दौरान चीनी अथर्व का साथ छोड़ देगी तो अब देखना इंट्रस्टिंग होगा कि इमली अथर्व और चीनी के लव ट्राइंगल की ये कहानी और क्या-क्या नए-नए एंटेटेनिंग ड्रामी लेकर आती है